दोस्तों, इस वीडियो में मैं फुल डिटेल करूंगा कि यार Hame Din Me Padhna Chahie Ya Raat Me। तो इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि यार एडवांटेजेस क्या है, मतलब अगर आप दिन में पढ़ते हो तो उसका क्या फ़ायदा है और अगर रात में पढ़ते हो तो उसका क्या फ़ायदा हो सकता है। Then मैं बात करूंगा कि आपके लिए बेस्ट क्या है। लुक, मेरा हमेशा से मानना रहा है कि यार हर एक स्टूडेंट डिफरेंट है, तो ये चीज़ हर आदमी के लिए सेम नहीं हो सकती है। यार सबके लिए दिन में पढ़ना या सबके लिए रात में पढ़ना ये सेम नहीं हो सकता है। जैसा कि मैंने अपनी इस वाली वीडियो में बात भी किया था कि यार आपके लिए कितने घंटे पढ़ना बेस्ट है, और यहाँ मैंने फुल डिटेल किया था। तो ये एवरी स्टूडेंट के लिए जिस तरह से इस वीडियो में मैंने बताया था कि कैसे सबके लिए अलग-अलग है, और मैंने आपको टाइम भी बताया था कि कितने घंटे आपको पढ़ने चाहिए। तो अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इस वीडियो को जाके ज़रूर देख लेना। इस वीडियो के बाद जाना क्योंकि ये वाली वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल दोनों होने वाली है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं अंत में आपको अपनी ओपिनियन भी दूंगा कि यार मेरे अकॉर्डिंगली बेस्ट क्या है, कि दिन में पढ़ना चाहिए या रात में पढ़ना चाहिए। तो फुल ऑन इस वीडियो का जो पैकेज मैं आपको बताऊं तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि दिन और रात में पढ़ने के अपने अपने एडवांटेजेस क्या है, then disadvantages क्या है, then आपके लिए बेस्ट क्या है, एंड लास्ट में कि मेरी ओपिनियन क्या है इस चीज़ को लेके कि आपको दिन में पढ़ना चाहिए या रात में। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग एडवांटेजेस के बारे में। डे और नाइट दोनों के ये अलग-अलग है, मतलब दोनों के अपने अपने एडवांटेजेस हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि यार दिन में पढ़ने का क्या एडवांटेज है। तो दिन में पढ़ने का सबसे बड़ा जो एडवांटेज है ओवरनाइट में पढ़ना, वो ये है कि आपको नींद नहीं आएगी, और ये सबसे बड़ा एक एडवांटेज है। मतलब अगर मैक्सिमम स्टूडेंट जो दिन में पढ़ते हैं, आप उनसे पूछो कि यार रात में क्यों नहीं पढ़ते, तो यही कारण है कि उनको रात में नींद आती है, वो नहीं पढ़ सकते। तो ये सबसे बड़ा एक कारण हो जाता है कि यार दिन में नींद नहीं आती है, आप एकदम फ्रेश होते हो, तो दिन में पढ़ने में ये एडवांटेज है। नाउ दिन में पढ़ने का सेकंड और एक और बहुत इंपॉर्टेंट एडवांटेज ये है, वो है हेल्थ। दोस्तों, अगर आप लेट नाइट पढ़ते हो और लंबे समय तक इस चीज़ को फॉलो करते हो तो we all know कि यार लेट नाइट अगर आप जागते हो तो ऑब्वियसली आपके हेल्थ को इम्पैक्ट पड़ेगा। लेकिन अगर आप दिन में पढ़ोगे तो आपका हेल्थ बिल्कुल सही रहेगा। तो आप इस एस्पेक्ट से भी देखो तो यहाँ पे इसके दो एडवांटेज हो जाते हैं, पहला कि आपको नींद नहीं आएगी और दूसरा आपका हेल्थ अच्छा रहेगा। नाउ दोस्तों, नाइट में पढ़ने के क्या-क्या एडवांटेजेस हैं, अब मैं आपको ये भी गिनवा देता हूँ। तो दोस्तों, इसका सबसे पहला और सबसे बड़ा एडवांटेज जो है वो है साइलेंस। कि यार बहुत शांति मिलती है रात को, कि यार सब सो गए होते हैं और अगर आप रात में बैठ के पढ़ोगे तो आप आपको बहुत ज़्यादा साइलेंस मिलेगा।
और इसी साइलेंस के कारण आपकी प्रोडक्टिविटी रात में बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि अगर आप शांति से बैठ के पढ़ रहे हो जहाँ पे आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला नहीं है, कोई आवाज़ ही नहीं है, तो ऑब्वियसली आपकी प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा हो जाती है। ना दोस्तों, सेकेंड एडवांटेज क्या है रात में पढ़ने का, वो ये है कि यार डिस्ट्रैक्शन रात में बहुत कम होता है। मतलब रात को तीन बजे आप उठ के टीवी नहीं देख सकते हो, आप पबजी नहीं खेल सकते हो, आप बाहर टहलने नहीं जा सकते हो। तो यार जब भी हम बोर होते हैं पाँच मिनट, दस मिनट, आधे घंटे, एक घंटे पढ़ने के बाद, तो हम हमेशा उठ के जाते हैं मोबाइल चलाने के लिए, टहलने के लिए, टीवी के लिए। लेकिन रात में ऐसा नहीं है। तो रात में आप जितनी ही देर पढ़ोगे उतनी देर आप सिर्फ पढ़ोगे और आप उठ के बाहर कोई कहीं नहीं जा सकते हो। इन शॉर्ट रात में आपके पास डिस्ट्रैक्शंस बहुत ज़्यादा कम होते हैं और इस कारण से आप जितनी भी देर पढ़ते हो आप सिर्फ और सिर्फ स्टडी करते हो। नाउ दोस्तों, हम लोग बात करते हैं डिसएडवांटेजेस की। तो यार दिन में पढ़ने के क्या क्या डिसएडवांटेजेस है? तो पहला है डिस्ट्रैक्शन। वही जो मैंने कहा कि नाइट में पढ़ने का जो बेनिफिट है वही दिन में आपके लिए एक डिस्ट्रैक्शन, एक बहुत बड़ा कारण बन जाता है, एक बहुत बड़ा एक डिसएडवांटेज बन जाता है। क्या दिन में आपके पास मोबाइल, टीवी सब अवेलेबल है। जब आप पढ़ रहे हो तो आधे घंटे बाद, एक घंटे बाद हम उठ जाते हैं यूजुअली, मोबाइल के पास चले गए या इवन टहलने के लिए ब्रेक्स ले लेते हैं बार बार। वहाँ पे हमारे स्टडी के बीच में बहुत ही ज़्यादा ब्रेक होता है और इस कारण से हमारी प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है। नाइट में पढ़ने का बेनिफिट ये है कि आपको प्रोडक्टिविटी ज़्यादा मिलेगा, लेकिन दिन में अगर आप पढ़ोगे तो बार बार, we all know, हम लोगों ने खुद भी एक्सपीरियंस किया है इस चीज़ को कि बार बार हम लोग उठ जाते हैं। दूसरा क्या है कि हम लोगों को कुछ काम भी होता है। दिन में आप लगातार तीन घंटे बैठ के नहीं पढ़ सकते हो। तो ये था इसका पहला पॉइंट। और सेकंड जो पॉइंट है वो ये है कि ये यूजुअली बोरिंग होता है। मतलब यार स्पेशली जो आफ्टरनून का सेशन है, सुबह दोपहर मैं कहूँ एक बजे से लेके तीन, साढ़े तीन, या अब गर्मी का टाइम है तो साढ़े चार, पाँच बजे तक तो दोपहर ही रहता है। तो यार ये टाइम बहुत ही बोरिंग होता है। I still don't know कि क्यों होता है, लेकिन होता है। तो यार ये टाइम जो होता है वो बोरिंग होता है। और रात में पढ़ने के कंपेरेटिवली अगर हम इसको उस चीज़ से कंपेयर कर रहे हैं तो रात में पढ़ना काफ़ी इंटरेस्टिंग होता है ना। रात में हमें नींद आ सकती है लेकिन हम लोग बोर नहीं होते हैं, लेकिन दिन में हमें ये बोरियत बहुत फील होती है। नाउ दोस्तों, हम लोग बात करते हैं नाइट के डिसएडवांटेजेस की। तो यार नाइट में पढ़ने का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज जो है वो हम लोग जानते हैं कि यार नींद आती है बहुत ज़्यादा। तो ऑब्वियसली अगर रात में मतलब यार बारह बजे बैठ रहे हो तो बारह से डेढ़ दो तो ठीक है, लेकिन आफ्टर that हम लोग स्लीपी फील करने लगते हैं, तो उस कारण से पढ़ाई नहीं हो पाती है। तो बारह बजे से दो बजे तक या डेढ़ बजे तक या जब तक आपको नींद नहीं आ रही है तब तक तो आपकी प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन जब नींद आने लगती है तो यार प्रोडक्टिविटी बिल्कुल ज़ीरो। और नेक्स्ट, ये आपके हेल्थ पे भी इम्पैक्ट डालता है। जी हाँ, रात में अगर आप बहुत लंबे टाइम तक पढ़ रहे हो तो आपके हेल्थ को डैमेज करेगा, क्योंकि आप दिन में चाहे जितना सो लो, आप आठ घंटे की अपनी साइकिल कंप्लीट कर लो जो आपके सोने की साइकिल है, लेकिन क्या है कि आपको रात में वो जो बारह से तीन या चार का ये जो गोल्डन टाइम है, ये अगर आपको नहीं मिलेगा इस टाइम नींद, तो फिर आपका लाइफ जो है थोड़ा सा डिस्टर्ब होगा। बीइंग ए टीनेजर या अभी इस एज में जब हम लोग बहुत ज़्यादा यंग हैं तो हम लोग इस चीज़ को फील नहीं करते हैं, लेकिन स्टिल हम लोग अपने बॉडी को डैमेज करते हैं। तो ये रहे एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस दिन और रात में पढ़ने के। अब हम बात करते हैं कि आपको किस टाइम पढ़ना चाहिए। सो, इस पॉइंट में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है कि आपको तब पढ़ना चाहिए जब आपका मन लगता है। जी हाँ, किसी को रात में पढ़ने में मन लगता है तो किसी को दिन में। अब अगर मैं आपको बोलूँ कि यार आपका दिन में पढ़ने में मन लगता है फिर भी रात में पढ़ो, और अगर आपका रात में अच्छा चल रहा है, आपको पढ़ने में मन लग रहा है और मैं आपको बोलूँ दिन में पढ़ो, तब तो यार मैं आपको स्टडीज़ को डिस्टर्ब कर रहा हूँ ना। तो यही वाला चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपका जब मन लगता है तब पढ़ो और जब नहीं लगता तो मत पढ़ो। और वो मैं हमेशा बोलता हूँ कि जब मन नहीं है तो मत पढ़ो और जब मन है तो मत उठो। ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों यहाँ पे क्या है कि अगर आपको आइडिया नहीं है कि रात में पढ़ना मेरे लिए ज़्यादा इंटरेस्टिंग है या रात में मेरे प्रोडक्टिविटी ज़्यादा होती है या रात में पढ़ना मेरे लिए बेटर है या दिन में पढ़ना बेटर है, तो आप एक बार पढ़ के देख लो ना यार। आज रात को आप चार घंटे रात में पढ़ के देख लो, late night from one to three या टेन टू टू, जो भी आप चाहो। और अगले दिन आप दिन में चार घंटे पढ़ के देख लेना और फिर उसके अगले दिन बैठ के कंपेयर करो कि आपने जो परसों रात यानी कि जो आज की रात होने वाली है, यहाँ जो चार घंटे पढ़े क्या आप उसमें ज़्यादा सिलेबस कंप्लीट कर पाए हो या अगले दिन जो आप दिन में पढ़ने वाले हो चार घंटे आपने उसमें कंप्लीट किए हैं। तो आपको खुद ब खुद पता चल जाएगा कि यार किस में प्रोडक्टिविटी आपका ज़्यादा है और किस में आपका ज़्यादा मन लगता है और आपको कब पढ़ना चाहिए। एंड आप एक बार वीडियो को पीछे करके ये भी देख लो कि एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या क्या है। फॉर एग्जांपल रात का डिसएडवांटेज क्या था कि आपको नींद आती है तो आप रात में नहीं पढ़ सकते हो क्योंकि रात में नींद आना ऑब्वियस है। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आती है और आप अपना नींद कंट्रोल नहीं कर पाते हो तो आप दिन में पढ़ो। आप देख लो एडवांटेज और डिसएडवांटेज वाले सेक्शन को और वहाँ से आप देख के ये चीज़ डिसाइड कर सकते हो कि आपको कब पढ़ना चाहिए, आपके लिए कौन सा टाइम ज़्यादा सूटेबल है। तो मुझे लगता है ये चीज़ आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा। नाउ दोस्तों लास्ट में बात करते हैं मेरे ओपिनियन की। तो दोस्तों मेरा मानना है कि यार अठारह घंटे का हमारा दिन होता है और छः घंटे की रात, यार वो दस से चार। तो अठारह घंटे अगर हम दिन में नहीं पढ़ सकते हैं, दिन में अगर हमारे पास अठारह घंटे में से भी हम तीन चार घंटे नहीं निकाल सकते हैं, तो मुझे लगता है कि यार रात के छः घंटे में से क्या हम लोग चार घंटे निकाल पाएंगे। तो ऑब्वियसली मुझे लगता है कि दिन में पढ़ना ज़्यादा बेटर है क्योंकि यहाँ पे इतना ज़्यादा टाइम है आपके पास, आप कभी भी दिन में तीन से चार घंटे आराम से पढ़ सकते हो। और अगर आप दिन में पढ़ रहे हो तो आप अपने स्लीप साइकिल को भी डिस्टर्ब नहीं कर रहे हो, क्योंकि अगर आप स्लीप साइकिल को डिस्टर्ब करते हो तो ऐसे में आप अपने हेल्थ को भी डैमेज कर रहे हो। और मेरा मानना है कि स्टडीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन आपके हेल्थ से ज़्यादा नहीं। लेकिन हाँ, ये बस मेरी पर्सनल ओपिनियन है।
क्योंकि मैंने कई सारे लोगों को देखा है सिर्फ रात में पढ़ के अच्छे रिजल्ट्स लेते हुए, उनके लिए रात में पढ़ना ज़्यादा बेटर है। तो आप खुद से एक बारी रात में पढ़ के देखो, अगले दिन दिन में पढ़ के देखो और कंपेयर करो, और इस चीज़ को भी देखो कि कब आपको पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आ रहा है, जो कि मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एनीवेज दोस्तों, इस वीडियो के समरी बस इतनी बताऊंगा कि पढ़ो तब जब तुम्हारा मन लगे, और जब मन लगे तो उठो मत। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को अपने स्टडी ग्रुप में शेयर ज़रूर कीजिएगा। एनीवेज वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके हमें बताइए कि नेक्स्ट वीडियो आपको किन टॉपिक्स पे चाहिए। और अगर आप आगे भी हमारे ऐसे ही वीडियोस को मिस नहीं करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।